Hey, so hello everyone, this is CA Aakash Kandoi and I hope everyone of you is doing absolutely amazing. तो कल ऑडिट का पेपर है, अभी पढ़ते समय ऐसा लग रहा है सर थोड़ा सा रिकॉल होने में टाइम लग रहा है, है ना, समय एक्सपेक्टेशन ज्यादा लग रहा है, कुछ जब पढ़ रहे हो तो ऐसा लग रहा है याद आएगा नहीं आएगा। ये सबका टेंशन आप मत लेना, आप जो पढ़ रहे हो आपको याद आएगा, उतना भरोसा अपने ऊपर रखना। उसके अलावा इस वीडियो में मैं बताऊंगा ऑडिट में मेरी टाइम की जो स्टोरी है वो दो तीन मिनट सुनना। स्टोरी बताने का एक रीजन है कि आपको ऑडिट का पेपर टैकल कैसे करना है वो आप सीखोगे इसके अंदर, राइट। तो फटाफट से शुरू करते हैं, बट पहले सब्सक्राइब करो जल्दी से। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, हुआ क्या था मेरे साथ आपको पता है, ऐसे हर ग्रुप में एक पेपर टारगेट करता है। मेरे अटेम्प्ट में वो ऑडिट में उसने टारगेट किया था, ठीक है। तो मैंने ना वैसे टू बी वेरी ऑनेस्ट मैंने सारे चैप्टर पढ़े नहीं थे, मैंने आप समझ लो नाइन्टी परसेंट टॉपिक्स मैंने कवर किए थे अपने स्टडी लीव में, ठीक है। तो डेढ़ दिन में मुझे भी ऐसा लगा था समय लग रहा है, समय लग रहा है, लास्ट लास्ट में फिर जैसे तैसे करके जितना मैंने पढ़ा था वो रिवाइज कर लिया। जब पेपर आया तो मैंने नोटिस किया कि पेपर ये ट्रिकी वाला पेपर है, मतलब मेरे अटेम्प्ट का सबसे डिफिकल्ट पेपर था ऑडिट का, जितने पेपर्स होते उसमें। तो अब हुआ क्या, जब मैंने पेपर देखा मुझे अंदर से फील हो गया कि मैं फेल हो जाऊंगा, ठीक है। तो मेरा पहला इंस्टेंट पंद्रह मिनट में अंदर यह आया कि भाई आज तो गए, है ना, मुझे अगला अटेम्प्ट दिख रहा था। लेकिन फिर मैंने सोचा कि नहीं, गिव अप नहीं मारेंगे, अब पेपर को शांति से एनालाइज करना शुरू करते हैं। तो मैंने देखा जो डिफिकल्ट पेपर था उसके अंदर मुझे कुछ अराउंड थर्टी, थर्टी फाइव, फोर्टी marks का कंटेंट दिख गया जो स्ट्रेट फॉरवर्ड था, जो मुझे आता था। तो मैंने उसको पकड़ना शुरू किया और मैंने उसको आंसर करना शुरू किया, ठीक है। तो ध्यान से सुनना, ये आपको हेल्प करेगा। तो टफ पेपर के अंदर मैंने देखा थर्टी मार्क्स का कंटेंट मुझे आता था, तो मैंने पकड़ा, आंसर करना उसको शुरू किया। जैसे ही मेरा थर्टी फाइव, फोर्टी मार्क्स हुआ लिखकर, मुझे समझ गया कि इसमें से मैं ट्वेंटी फाइव, थर्टी तो स्कोर कर लूंगा, ठीक है। तो मुझे कॉन्फिडेंस आया थोड़ा सा। फिर वो कंटेंट जो चैप्टर मेरे पढ़े हुए थे लेकिन क्वेश्चन डिफिकल्ट थे, मैंने बोला चैप्टर में कुछ तो पढ़ा हुआ है मैंने, तो मैंने अटेम्प्ट करना शुरू किया। ऐसे अटेम्प्ट करते करते वो कंटेंट अटेम्प्ट करने के बाद टोटलिटी में मेरा सेवेंटी फाइव मार्क्स का अटेम्प्ट हो गया, सेवेंटी फाइव एट्टी मार्क्स का। फिर आया वो कंटेंट जो मेरे को बिल्कुल भी आता नहीं था, लेकिन मैंने बोला एक डेढ़ साल से मैंने सीए फाइनल की पढ़ाई की है, ऑडिट में कुछ तो पता होगा, कुछ तो ज्ञान होगा। तो क्वेश्चन पढ़ा, क्वेश्चन में से कुछ कीवर्ड्स निकाल के मैंने डिकोड करना शुरू किया। तो मैंने डिकोड वगैरह इतना भारी, भारी वर्ड बोल दिया सर आपने, लेकिन टू बी ऑनेस्ट मैंने उसमें सिर्फ अटेम्प्ट करने का कोशिश किया। मैंने बोला कुछ भी हो जाए मैं छोड़ूंगा एक मार्क का भी नहीं। तो मैंने पूरा पेपर अटेम्प्ट किया जिसमें मुझे थर्टी फाइव फोर्टी मार्क्स का डिसेंट तरीके से आता था। फोर्टी से लेकर जो एट्टी वाला ब्रिज था वो मुझे चैप्टर किए हुए थे लेकिन आता नहीं था, तो जो मुझे आता था वो मैंने अटेम्प्ट कर लिया उसके अंदर, है ना। और बाकी जो बीस मार्क्स तो मुझे बिल्कुल भी नहीं आता था, वो मैंने सिर्फ for the sake of it attempt किया। अब उस अटेम्प्ट में पता हुआ क्या था, मैक्सिमम लोग जब रिजल्ट आया तो ऑडिट में ही फेल हुए थे। और उसमें मेरा एक फ्रेंड भी था, उसने पता है क्या गलती की थी, मेरे और मेरे फ्रेंड में फर्क क्या था, हमने पढ़ाई तो सेम तरीके से की थी, बस मैंने एग्जाम को टैकल बेटर तरीके से किया था, जहां मैंने पूरा सौ मार्क का अटेम्प्ट किया। उस तरफ ऑन the other hand मेरे दोस्त ने सिर्फ और सिर्फ फिफ्टी फाइव टू सिक्सटी या सिक्सटी फाइव मार्क्स का पेपर अटेम्प्ट किया, क्योंकि वो प्रेशर में संकीर्ण हो गया और प्रेशर में उसका नैया डूब गई उसकी। वो बोला मैं सर, मतलब वो मुझे बोला था भाई मैं तो गया, खत्म हो गया मैं वहां। पेपर जब देखा मैंने तो बोलता है मुझे उसको भी तीस चालीस मार्क का ही आता था, सबको उस एग्जाम हॉल में उतना ही आता था, लेकिन हुआ क्या, वो उसके आगे अटेम्प्ट करने का सोच ही नहीं पाए। तो तुमने बेसिकली एग्जामिनर को मौका ही नहीं दिया ना, तुमने एग्जामिनर को मौका ही नहीं दिया अपना आपको मार्क्स अलॉट करने का। तो जो मेरा फ्रेंड था उसके आए थे ऑडिट में थर्टी टू, और जो मैं था, जो अटेम्प्ट करते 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 कहीं ना कहीं मेरे को 47 आ गया था ऑडिट के अंदर, है ना, 47 के रेंज में अप्रोक्सीमेटली। तो मैं क्योंकि पूरा अटेम्प्ट किया था तो मैं निकल गया वहां। तो इससे मैं को क्या कहना चाहता हूँ, मुझे नहीं पता ऑडिट का पेपर कल कैसा आएगा। It might be easy, it might be difficult, it might be average, I don't know, but whatever the paper is, you should know how to manage it. And manage करने का एक ही तरीका है, ईजी है स्कोर करने का, देखो डिफिकल्ट है, फोकस ऑन द एरिया जो आपको आते हैं, जो नहीं आता है doesn't matter, you have to attempt it. Attempt करके आओ, एग्जामिनर को मार्क्स देने का मौका तो दो भाई। तो मैं हर पेपर में बोलता हूं, इस बार भी बोलूंगा, हर बार बोलूंगा, 100 बार बोलूंगा, बार बार बोलूंगा, 100 मार्क का अटेम्प्ट करना है मतलब करना है, you have to do it. और आपने इतना साल तक पढ़ा, इतने महीने से ऑडिट पढ़ रहे हो, कुछ तो आता होगा ना, लिख कर आओ, शर्म मत करो लिखने के अंदर, लिखो। मैं ये नहीं बोला कुछ भी फेंको, अरे लिखो तो सही, कुछ तो आता है ना, लिख, लिख सकते हैं अपन, you have the capacity, right. So on that note, best of luck for your audit paper. I know for a fact that you will rock it, ठीक है। सो अच्छे से पेपर लिखना, 100 मार्क का अटेम्प्ट करने की कोशिश करना, and wish you all the best. उसके अलावा जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स रहेगा I will share my Telegram, join कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, पसंद आया तो लाइक जरूर करना। Thank you so much, bye bye everyone, take care, see you all, bye.